हेलो दोस्तों स्वागत है आपका टेक्नोलजी मार्टर में दोस्तों आज की वीडियो है टैब बार के फीचर के बारे में जी हाँ आप टैब बार कह लीजिए या कह लीजिए प्राइवेट सेफ यह दोनों सेम फीचर है तो इसके इसके बार में यह वीडियो है आपने देखा होगा जब आप फोटो गैलरी में फोटो सेलेक्ट करते हैं नीचे एक ऑप्शन आती है सेट ऐसे प्राइवेट तो हम इसके बार में आपको बताएंगे यह क्या चीज है क्या फीचर है तो फर्स्ट टैम जब आप फोटो सेलेक् करेंगे तो सेटिंग हो जाएगी सिरफ यह फर्स्ट टैम होगा तो कि उस टाइम आपने इंफोमिशन भरनी है पासवर्ड भरना है तो हम यहां पर पासवर्ड रख लेते हैं आप पैटरन भी रख सकते हैं देखे हम एक सिंपल सा पासवर्ड रख लेते हैं रिकवरी सब फिल कर लेते हैं इसे डन कर लेते हैं तो इसके वाद आप देखेंगे परमिशन हमने दे देनी हैं सारी आप फिंगर्प्रिंट भी यूस कर सकते हैं यूस फिंगर्प्रिंट पे आप क्लिक करेंगे तो आप फिंगर्प्रिंट भी यूस कर सकते हैं पासवर्ड की जग नीचे सेट ऐसे प्रैविट कर दिया देख सकते आप सेट ऐसे प्रैविट कर देते हैं तो नीचे एक option देखेंगे यहां पर भी एक छोटा सा shortcut भी बिताते डिचानु फोटो देखनी है तो आपको जाना पड़ेगा सेटिंग में सैटिंग के अंदर अफ्शन यहां प्रायवेट सेटी आप प्रायवेट में क्लिक करेंगे प्राइव फिल करेंगा मैं तो आंपे dux यह यहां घैलरी में आपको नहीं देखेंगी लेकिन नीचे मैं आ आपको दिखाया था एक shortcut जो दिखाय रहा था touch and hold the tab bar तो यहां पर आप देख सकते touch and hold the tab bar to view तो वो tab bar क्या है तो मैं बिताता हूँ tab bar है यह जो आप photo album यह जो लिखा हुआ है यह tab bar है आपने सिरफ photo album किसी के उपर भी click करके रखिए और 2 seconds के लिए hold रखिए आपसे password मांगेगा आपने password फिर करना है और आपके जो गैलरी है private safe वाली वो open हो जाएगी मैं आपको दिखाता हूँ एक बारी यह उपर आप देख सकते है photo album explore यह option tab bar की option है तो इसे हम tab bar कहते है तो यह आपको oppo के A series के phone में available है like A15, A33, A1K, A11K तो जो भी A series के phone है सब में यह option सेम है तो guys यह थी आज की वीडियो फिर मिलेंगे कुछ नई वीडियो के साथ तब तक के लिए